हेलो और नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका the cinema cult में। सबसे पहले मैं मेरे सारे कल्ट मेंबर्स को thank you और कॉन्ग्रेचुलेशंस कहना चाहता हूँ क्योंकि हमने 2K का टारगेट पार कर लिया है। अब बात करते हैं मूवी के बारे में। आज जो मैं मूवी आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ, इस मूवी का नाम है dog soldiers, जो कि 2002 में रिलीज हुई थी और ये 2002 की सबसे हाईएस्ट ग्रॉसिंग मूवीज में से एक है। और खासकर इस मूवी की स्टोरी और इसका कॉन्सेप्ट बहुत ही ज़्यादा अलग है, जो कि मुझे बहुत पसंद आया। Dog soldiers fantasy horror thriller genre की मूवी है और इस मूवी को डायरेक्ट किया है नील मार्शल ने। और ये मूवी उनकी डायरेक्टोरियल डेब्यू थी जिसमें उन्होंने कमाल का काम किया है। आईएमडीबी पे इसे मिले 6.8 आउट ऑफ 10 स्टार्स और सड़े हुए टमाटर पे ये है 77% फ्रेश विद 79% ऑडियंस स्कोर, जो कि बहुत ही बढ़िया ऑडियंस स्कोर है। तो अब बिना किसी देरी किए रोल the intro. Movie की शुरुआत होती है एक कपल को दिखाते हुए जो कि Scottish Highlands के जंगल में कैंपिंग करने के लिए आए थे। वो दोनों अपने टेंट के बाहर बैठे बातें कर रहे थे। बातें करते करते वो औरत अपने पति को प्रेजेंट के तौर पर एक चांदी का छोटा चाकू गिफ्ट करती है। सीन सीधा नाइट टाइम पर मुड़ती है जहां पर वो दोनों कपल टेंट के अंदर अपना कार्यक्रम शुरू करने वाले थे और तभी उन्हें टेंट के बाहर से कुछ आवाजें आती है। जब वो दोनों टेंट की तरफ देखते हैं तो टेंट की चेन अपने आप ओपन हो रही थी। टेंट की चेन आधी ओपन होती है और दो पल के लिए शांति छा जाती है और अचानक से किसी जानवर के हाथ टेंट के अंदर आते हैं और उस लड़की के पैर पकड़कर उसे बाहर खींचने की कोशिश करते हैं। वो आदमी भी अपने पत्नी के हाथ पकड़कर उसे अंदर खींचने की कोशिश कर रहा था और तभी उसके चेहरे पर उसके पत्नी का खून आकर उड़ता है और हम देखते हैं कि उसके बीवी के बॉडी के नीचे का आधा हिस्सा वो अनसीन फोर्स काट कर लेकर जाती है और उसके बीवी के बॉडी का आधा हिस्सा वहीं गिर जाता है और एक सेकंड बाद वो अनसीन फोर्स वो भी बाहर खींच लेती है। वो आदमी अपने बीवी की दी हुई सिल्वर नाइफ उठाने की कोशिश कर रहा था और तभी एक अनसीन फोर्स टेंट के अंदर घुस के उसे भी मार देती है। मीनवाइल हम देखते हैं कि उन्हीं जंगलों में कूपर नाम का एक सोल्जर भाग रहा था जिसके पीछे कुछ लोग पड़े थे। वो अपने पीछा करने वालों से लड़ता है पर वो लोग उसे पकड़कर घेर लेते हैं। उन लोगों में से कूपर के पास एक आदमी आता है जिसका नाम था कैप्टन रिचर्ड रायन और उनकी बातों से हमें पता चलता है कि कूपर एक स्पेशल फोर्स यूनिट ज्वाइन करने की कोशिश कर रहा था और ये उसकी ट्रेनिंग चल रही थी। अब एसएएस में भर्ती होने के लिए कूपर को सिर्फ एक लास्ट टेस्ट पास करना था जिसमें कैप्टन रायन कूपर को उनके कुत्ते को गोली मारने के लिए कहते हैं, वो भी कोल्ड ब्लड में। और कूपर कहता है कि वो किसी बेगुनाह मुख्य जीव को नहीं मारेगा, जिसके कारण कैप्टन रायन कूपर को पहली दरखास्त में ही बर्खास्त कर देते हैं और उसके यूनिट के पास उसे वापस भेज देते हैं। एक महीने बाद छह ब्रिटिश सोल्जर्स के स्क्वाड इंक्लूडिंग कूपर को Scottish Highlands के जंगल में छोड़ा जाता है एसएएस यूनिट के अगेंस्ट अपनी ट्रेनिंग एक्सरसाइज करने के लिए। अब मैं आपको इस स्क्वाड से इंट्रोड्यूस करवा देता हूँ। पहले है स्क्वाड के कैप्टन सार्जेंट वेल्स, दूसरा कूपर, तीसरा स्पून, चौथा जो और उसके बाद टेरी और ब्रूस। अब ये पूरा स्क्वाड जंगल में चलते हुए जा रहा था। चलते चलते रात हो जाती है और रात बिताने के लिए ये लोग एक जगह पर अपना डेरा लगाते हैं और वो लोग वहीं बैठ जाते हैं। ये लोग एक दूसरे से अपने पुराने किस्से शेयर कर रहे थे और अचानक से उनके बॉनफायर पे ऊपर से एक गाय गिरती है जिसको किसी ने बुरी तरीके से चीर फाड़ दिया था। पूरा स्क्वाड ये देख के डर जाता है। कूपर गाय को देख के कहता है कि ये चीर फाड़ के निशान दांतों से हुए हैं।
फट्टू टेरी सार्जेंट से कहता है कि हमें रेडियो से मदद बुलानी चाहिए, पर सार्जेंट कहते हैं कि मैं इसके लिए रेडियो नहीं करने वाला कि तुमने एक मरी हुई उड़ती गाय को देख लिया। सुबह जंगलों में चलते चलते वो देखते हैं कि थोड़ी दूर से कोई उन्हें पबजी वाली फ्लेयर गन से सिग्नल भेज रहा था। जब वो लोग उस लोकेशन पे पहुंचते हैं तो वहां उन्हें एसएस यूनिट के स्क्वाड के बचे कुछ टुकड़े और साथ ही उनके शेजवान नूडल्स मिलते हैं। फट्टू टेरी सार्जेंट से पूछता है कि यहाँ क्या हुआ होगा, और हम देखते हैं कि उस पूरी जगह लगभग खून ही खून फैला हुआ था। तभी एक आदमी उनके पास से चिल्लाता है और ये अंकल और कोई नहीं बल्कि कुत्तों से नफरत करने वाले कैप्टन रिचर्ड रायन थे, जो कि उनके यूनिट के आखिरी सर्वाइवर थे और बहुत ही बुरी तरह जख्मी थे। कूपर उन्हें बैंडेज लगाता है। वो उनके स्क्वाड के ऊपर हमला करने वालों के बारे में अजीब सी बातें करते हैं कि वो सिर्फ एक ही होना चाहिए था। अचानक से कुछ अनसीन हमलावर वहां आकर उन पर हमला करने की कोशिश करते हैं। उनसे भागने के चक्कर में ज्यादातर लोग अलग हो जाते हैं, जिसमें अंधाधुंध भागने के कारण ब्रूस के सीने में पेड़ की एक बड़ी सी टहनी घुस जाती है, जिससे वो वहीं टपक जाता है, अंधा कहीं का। खैर, सार्जेंट ब्रूस की लाश देखते हैं और तभी उन पर हमला होता है और अगले ही पल उनके नूडल्स बाहर लटक रहे होते हैं। कूपर वक्त पे आके उन्हें बचाता है। अब बचे हुए लोग गोलियां चलाते हुए जंगल से रोड साइड की तरफ भागते हैं। तभी स्पून को रास्ते से एक गाड़ी आती दिखती है। स्पून गाड़ी के सामने कूदकर कार को रुकाता है। कार एक लड़की चला रही थी। वो उन्हें जल्दी से कार में बैठने के लिए कहती है और सब लोग कार में घुस जाते हैं। तभी कार के ऊपर एक हमलावर चढ़ जाता है और हुड फाड़ के हाथ अंदर डालता है। स्पून अपनी नाइफ निकालकर उस जानवर का हाथ काटने लगता है। अपाहिज होने के डर से वो जानवर अपना हाथ ऊपर खींच लेता है और वो लोग पहली फुर्सत में वहां से निकल जाते हैं। वो लड़की उन्हें थोड़ी ही दूर एक सुनसान घर में ले जाती है जो किसी अननोन फैमिली का था। वो लड़की उन्हें बताती है कि इस घर के फैमिली मेंबर्स उसके दोस्त थे, पर जब वो लोग वहां पहुंचते हैं तो उस पूरे घर में उन्हें कोई भी नहीं मिलता और उस घर के फैमिली मेंबर्स मिसिंग थे। वो लोग कुछ देर के लिए उसी घर में रेफ्यूज ले लेते हैं। कूपर उस लड़की से पूछता है कि क्या उसे किसी पास के टाउन के बारे में पता है, क्योंकि उन्हें जल्दी सार्जेंट को हॉस्पिटल ले जाना होगा, नहीं तो वो मर सकते हैं। वो लड़की उन्हें बताती है कि अगला शहर यहाँ से चार घंटे की दूरी पर है, अगर वो जल्दी निकले तो अच्छा होगा। कूपर और स्पून बाहर खतरा चेक करने के लिए जाते हैं तो देखते हैं कि किसी ने उस लड़की के कार की वाट लगा दी थी और तभी उन्हें खुद से थोड़ी दूर वो जानवर दिखते जो कि हमला करने के लिए रेडी थे। वो जानवर उनकी तरफ भागते और कूपर और स्पून घर की तरफ भागते। घर के अंदर जाने से पहले कूपर उस लड़की की कार को ब्लास्ट कर देता है, इस उम्मीद में कि उनमें से एक तो मरेगा, पर कोई फायदा नहीं होता। अब ये सारे लोग उस घर में ही फंस चुके थे। अब वो पूरा ट्रूप उस घर के खिड़कियां और दरवाजे अंदर की किसी लकड़ी या कपबोर्ड से बंद कर देते हैं। कूपर सार्जेंट को चेक कर रहा था, तब वो लड़की उन्हें अपना नाम मेगन बताती है। वो दोनों सार्जेंट को ऊपर के रूम में लेकर जाते हैं और विस्की और ग्लू से उनका पेट चिपकाते हैं। वाह doctors, I got only two words for you. खैर, वो उन्हें आराम करने के लिए छोड़ देते हैं और नीचे आकर मेगन सबको उन जानवरों के बारे में बताती है और हमें पता चलता है कि वो जानवर लाइकनथ्रोप्स है, हमारी भाषा में werewolf. मेगन बताती है कि वो एक साल से यहाँ के लाइकनथ्रोप्स को स्टडी कर रही है। हर महीने फुल मून होने पर वो एक टीम की तरह शिकार करते हैं। इस दौरान पंद्रह लोग यहाँ से गायब हो गए, ज्यादातर हाइकर्स और टूरिस्ट। अगले दिन कोई बॉडीज नहीं, कोई werewolves नहीं। अगर जंगल में कुछ बचता है तो वह है सिर्फ खून। ये बड़ी बेरहमी से लोगों का खून करते हैं। अरे दीदी, वो werewolf है, अगर बेरहमी से नहीं तो क्या प्यार से मारेंगे। खैर, और आखिर में वो कहती है कि उनकी कमजोरी सिल्वर है। अब इनके पास यहाँ सिल्वर तो था नहीं, तो ये ट्रूप उनसे लड़ने के लिए उस घर में जो काम की चीज मिल सके वो जमा करते हैं, जैसे कढ़ाई, कुल्हाड़ी, चाकू और स्पून को एक वुडन बॉक्स में से तलवार मिलती है, पर वो उसे साइड में रख देता है। अब सब लोग रेडी थे। कूपर का ध्यान टेबल पर रखे एक फोटो पे जाता है जिसमें पांच लोग थे। मेगन कूपर को बताती है कि ये उआत फैमिली है और ये घर उन्हीं का है और वो बहुत सालों से यहाँ रहते हैं। उसके बाद कूपर कैप्टन रायन से बात करता है। वो कहता है कि दो घंटे पहले तुम मौत के दरवाजे पे खड़े थे और अब तुम्हें देखो एकदम फिट और फाइन, हमने तो तुम्हारा इलाज भी नहीं किया, तो ऐसा क्या चमत्कार हुआ। कूपर स्पून और जो को रायन को पकड़ने के लिए कहता है और वो रायन के घाव देखता है जो कि अब अपने आप ठीक हो चुके थे। तभी उन्हें बाहर से कुछ हलचल सुनाई देती है और अब werewolf फिर से उनके ऊपर हमला करते हैं। एक werewolf खिड़की तोड़ के अंदर आने की कोशिश करता है जो उस पर चार शॉटगन की गोलियां चलाता है, पर उस werewolf को कोई फर्क नहीं पड़ता। ऊपर से वो शाना werewolf जो से ही बंदूक छीनकर उस पर ही गोली चलाता है, पर जो टाइम पे नीचे सो जाता है। यहाँ दरवाजे की छोटी खिड़की में से एक werewolf हाथ अंदर डाल रहा था और तभी स्पून की गोलियां खत्म हो जाती है। स्पून नीचे बैठकर गोलियां ही भर रहा था, पर werewolf के बाहर से ज्यादा उछल कूद करने के कारण दरवाजे को धक्का लगता है जिससे उसकी मैगजीन दूर गिर जाती है। तभी कूपर आता है और उस werewolf के मुंह पे उबला हुआ पानी फेंकता है और स्पून उसी पैन से उस werewolf को मारने लगता है, जिससे वो werewolf वहां से चला जाता है। यहाँ जो दूसरी खिड़की को चेक करने जाता है और तभी एक werewolf खिड़की तोड़कर जो की टी शर्ट पकड़ लेता है। कूपर उन्हें मिली तलवार से उस werewolf का हाथ काट देता है। कूपर को सार्जेंट के रूम से आवाज आती है और वो सीधा सार्जेंट को बचाने के लिए भागता है। वहाँ एक werewolf सार्जेंट को मारने के लिए आ ही रहा था। कूपर ऊपर पहुंचता है पर दूसरी साइड की खिड़की से एक werewolf उसका पैर पकड़ लेता है। कूपर सार्जेंट को आवाज लगा रहा था जो कि सो रहे थे। यहाँ मौत सर के ऊपर खड़ी थी और सार्जेंट भेड़िए बेचकर सो रहे थे। कूपर सार्जेंट के पास आ रहे werewolf के मुंह पे फ्लोर पे पड़े कैमरा से फ्लैश मारता है, जिससे उस werewolf को तकलीफ होती है और जिस werewolf ने उसका पैर पकड़ रखा था उससे वो कैसे तो खुद को छुड़ाकर उसके मुंह पे लात मार के उसे नीचे गिरा देता है। दूसरा werewolf सार्जेंट को मारने ही वाला था, तभी कूपर टाइम पे अपनी गन उठाता है और उस werewolf पे गोलियां चलाता है। गोलियों की आवाज सुनकर सार्जेंट उठते हैं और वो भी उस werewolf पे गोलियां चलाते हैं, जिससे वो werewolf खिड़की से नीचे गिर जाता है। पूरे घर में गोलियों की रास लीला चल रही थी। तभी थोड़ी देर के लिए सब कुछ शांत हो जाता है और अचानक से एक werewolf टूटी हुई खिड़की के पास खड़े टेरी को किडनैप करके ले जाता है और उसके दोस्त कुछ नहीं कर पाते। बाहर देखते वक्त मेगन खिड़की के साइड पर हाथ रखती है, जिससे एक छोटा सा कांच उसके हाथ में घुस जाता है और इस सीन का एक मीनिंग है जिसके बारे में मैं आपको एंड में बताऊंगा। अब वो लोग सोचते हैं कि अगर वो कैसे भी ये रात काट ले तो सुबह तक सारे werewolf अपने ह्यूमन फॉर्म में आ जाएंगे, जिससे वो आराम से उन्हें मारकर यहाँ से निकल सकते हैं। पर घड़ी में अब तक बारह ही बजे थे और वो लोग अपनी गोलियां चेक करते हैं जो लगभग खत्म ही होने पे आई थी। वो समझ जाते हैं कि अगर उन werewolf ने फिर से हमला किया तो वो दो मिनट भी नहीं टिक पाएंगे, इसलिए वो फैसला करते हैं कि उन्हें यहाँ से भागना ही होगा। मेगन कूपर को बता दिए कि घर के सामने वाले गैराज में एक लैंड रोवर कार पड़ी है, अगर कोई उसे यहाँ ले आए तो वो सब यहाँ से निकल सकते हैं। तो कूपर एक प्लान बनाता है, अगर उन्हें वहां से गाड़ी सही सलामत लानी है तो उन्हें werewolves का ध्यान भटकाना होगा। तो वो लोग स्पून को रस्सी बांध के ऊपर के रूम से घर के पीछे साइड भेजते हैं, ताकि जब werewolves का ध्यान स्पून पे आए तो जो फटाफट गैराज में जाकर गाड़ी ले आए। स्पून एक फ्लेयर से उन werewolves को बुलाता है और यहाँ जो गैराज में जाकर गाड़ी शुरू करता है, पर जैसे ही कार की बत्ती चालू होती है वैसे ही जो की बत्ती गुल हो जाती है।
उसके सामने एक werewolf टेरी को खा रहा था। वो werewolf जो को देख लेता है और अपने मुंह से टेरी की मुंडी निकालकर कार पे फेंकता है। जो फटाक से गाड़ी रिवर्स में लेता है और गाड़ी का बैक साइड घर के फ्रंट डोर पे पार्क करता है, ताकि जैसे ही घर का दरवाजा खुले तो सब लोग गाड़ी के बैक साइड से अंदर घुसे। तभी जो के पीछे से भाप आती है और वो कहता है, तुम मेरे पीछे ही हो, है ना? वो गुस्से में सीधा पीछे कूद जाता है werewolf से लड़ने के लिए। दो सेकंड गाड़ी हिलती है और कार के फ्रंट ग्लास पर खून उड़ता है। यहाँ वो सब स्पून को ऊपर खींच लेते हैं, पर वो werewolf स्पून की रस्सी पकड़ के ऊपर आने की कोशिश करता है। मेगन उस werewolf के मुंह पर कैमरा फ्लैश मारती है और वो लोग रस्सी को काट देते हैं, जिससे वो werewolf फिर से नीचे गिर जाता है। बहुत ही गिरा हुआ werewolf है ये। वो लोग नीचे जाकर जैसे ही कार का बैक डोर खोलते हैं, वैसे ही उसमें से खून पानी की तरह नीचे गिरता है और वो देखते हैं कि एक werewolf कार के बैक सीट पर जो के सूपी नूडल्स खा रहा था। werewolf सबको देख लेता है और अब ये लोगों ने उसे खाने के वक्त डिस्टर्ब कर दिया था। वो werewolf उन्हें मारने आता है, पर मेगन उस पर गोली चला देती है और उसके पीछे हटते ही सार्जेंट दरवाजा बंद कर देते हैं, पर मेगन के चेहरे पे उस werewolf का नाखून लग जाता है। अपने तीन साथियों को खोने के बाद कूपर का दिमाग गुस्से से खराब होने लगता है और वो रायन से कहता है कि अब उसके कारण उसके दोस्त नहीं रहे, तो वो ईमानदारी से बताए कि उन्होंने इन्हें यहाँ क्यों बुलाया। और यहाँ खुलता है मूवी का पहला प्लॉट। रायन बताता है कि गवर्नमेंट ने उसे यहाँ एक जिंदा werewolf को पकड़ कर लाने के लिए भेजा था ताकि वो उस पर एक्सपेरिमेंट करके उसे वेपन की तरह यूज कर सके, और उस werewolf को पकड़ने के लिए उन्हें चारा चाहिए था, तो इसीलिए उन्होंने कूपर के स्क्वाड को ट्रेनिंग के नाम पर यहाँ पर बुलाया ताकि कूपर का स्क्वाड चारा बने और ये लोग उस werewolf को पकड़ ले। पर सब उल्टा हो गया। उन्हें लगा था कि वो सिर्फ एक है, पर वो पांच थे। ये सुनकर गुस्से से कूपर और सार्जेंट रायन को मारने ही वाले थे, तभी रायन उसके घाव के कारण werewolf में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। वो उन पर हमला करने लगता है और तभी कूपर पीछे से उसके पीठ में तलवार घुसा देता है और रायन उसी के साथ खिड़की से बाहर भाग जाता है। और यहाँ उन्हें पता चलता है कि इस घर में रहने वाली फैमिली ही वो werewolf का ग्रुप है। कूपर और सार्जेंट ठान लेते कि अब इस फैमिली को मरना होगा। तभी मेगन कूपर को बताती है कि werewolves अपने ग्रुप और फूड सप्लाई के साथ ही रहना पसंद करते हैं जहां उन्हें गर्मी मिले। वो कहती है कि सारे werewolves उस बान गैरेज में छुपे होंगे, अगर हम उस गैरेज को ही उड़ा दे तो सारे werewolves मर जाएंगे। कूपर और सार्ज घर के फ्रंट डोर पे खड़ी कार में गैस सिलेंडर और पेट्रोल के कैंस भरते हैं और स्पून कार के पेट्रोल की टंकी नीचे से तोड़ देता है। फिर कूपर कार को फुल स्पीड में ड्राइव करके कार से कूद जाता है और कार सीधा गैरेज में घुसती है। यहाँ सार्जेंट कार से बहते हुए पेट्रोल को आग लगाते हैं और सब घर के अंदर घुस जाते हैं। पेट्रोल को आग पकड़ते ही जोरदार धमाका होता है और पूरा गैरेज तबाह हो जाता है। तीनों खुशी हो रहे थे, तभी मेगन कूपर को सॉरी कहती है और यहाँ खुलता है मूवी का आखिरी प्लॉट। मेगन कूपर से कहती है कि जब वो उनकी टीम से पहली बार मिली थी तो उसे लगा था वो यहाँ से निकल सकते हैं, पर अब कोई फायदा नहीं, वो लोग कभी यहाँ से बाहर नहीं निकल सकते। कूपर कहता है इसका मतलब यहाँ आसपास दूसरा कोई भी गाँव नहीं और उस गैराज में कोई भी werewolf नहीं था, है ना? मेगन कहती है एक भी नहीं। कूपर कहता है और उस फैमिली फोटो में तुम इसलिए नहीं हो क्योंकि वो फोटो तुमने ही खींची है। मेगन कहती है कि तुम्हें क्या लगता है मैं इस घटिया फैमिली का हिस्सा बनना चाहती थी, पर अब कोई रास्ता नहीं बचा क्योंकि तुम्हारे पास अब लक नहीं है और मेरे पास टाइम नहीं। फुल मून पूरी तरह आ चुका है और वो सब हमेशा से ही यहाँ थे, मुझे बस उनके लिए दरवाजा खोलना था ताकि वो अंदर आ जाए और मैंने पीछे का दरवाजा खोल दिया है। तभी सारे werewolf अंदर आ जाते हैं और मेगन भी werewolf में ट्रांसफॉर्म हो रही थी, पर इससे पहले वो पूरी तरह ट्रांसफॉर्म हो सार्जेंट उसके सर पे शूट कर देते और कहते हैं कि किसी को तो उसके पापों की सजा उसे देनी ही थी। सार्जेंट और कूपर ऊपर के रूम में भागते हैं और यहाँ स्पून किचन में एक werewolf से हैंड टू हैंड कॉम्बैट में लड़ता है और किचन में रखी चीजों का यूज करता है। वो उस werewolf को मारने ही वाला था तभी एक दूसरा werewolf वहां आ जाता है और अब वो दोनों स्पून का जीते जी पोस्टमार्टम कर देते हैं। कूपर और सार्जेंट ऊपर के कबर्ड में छुपे थे और जैसे ही werewolf उस रूम में आते हैं सार्जेंट और कूपर फ्लोर में गोलियों से होल कर देते हैं, जिससे वो सीधा नीचे किचन में गिरते हैं, जहां उन्हें स्पून की बची कुची चिंदी मिलती है। अब सार्जेंट भी werewolf में ट्रांसफॉर्म हो रहे थे। उसी वक्त सार्जेंट कूपर को कहते हैं कि उसे यहाँ से निकलना होगा, पर कूपर कहता है कि वो उन्हें छोड़ के कहीं नहीं जाएगा। पर सार्जेंट कहते हैं कि कोई फायदा नहीं, मैं भी उन्हीं की तरह हो जाऊंगा और इससे अच्छा ये होगा कि मैं उन्हें मार के मरूं। सार्जेंट कूपर को घर के नीचे बने तहखाने में छुपने के लिए कहते हैं और साथ ही में उसे वो कैमरा रोल देते हैं जिसके अंदर सबूत थे। वो कहते हैं कि खुद के लिए नहीं तो अपने दोस्तों के लिए यहाँ से जाओ और बताओ पूरी दुनिया को कि यहाँ क्या हुआ और हम किससे लड़े। कूपर मजबूरी में तहखाने में चला जाता है और सार्जेंट को ट्रांसफॉर्मेशन रोकने के लिए बहुत तकलीफ होती है। वो गैस का पाइप काट देते हैं और जैसे ही सारे werewolves वहां आते वो गैस का लाइटर ऑन कर देते हैं और बूम, पूरा का पूरा घर ब्लास्ट हो जाता है, जिसमें उन werewolves के भी चिथड़े उड़ जाते हैं। कूपर ये देखकर और सोचकर बहुत रोता है कि उसने अपने सारे साथियों को खो दिया। जैसे ही सुबह होती है तो कूपर वहां से निकल ही रहा था, तभी werewolf रायन वहां पर आ जाता है जो कि अब तक जिंदा था। वो कूपर को पकड़कर उसके सीने में घुसी हुई तलवार उसके मुंह में घुसाकर उसे मारने की कोशिश करता है। तभी ऐन वक्त पर मेगन का डॉग सैम रायन पर चढ़कर उसे काटने लगता है, जिससे रायन कूपर को छोड़ के सैम को पकड़ने की कोशिश करता है। उसी वक्त कूपर को उस आदमी के लाश के पास से उसकी सिल्वर नाइफ मिलती है जो उसकी बीवी ने स्टार्टिंग में उस आदमी को दी थी। वो सिल्वर नाइफ रायन के सीने में घुसाता है, जिससे रायन बहुत वीक हो जाता है। कूपर अपनी गन उसके सर पर रखता है और उसका भेजा उड़ा देता है, जिससे पूरी स्क्रीन खून से भर जाती है। कूपर और सैम तहखाने से बाहर आते हैं और स्क्रीन ब्लैकआउट हो जाती है। एंड क्रेडिट्स के बाद हम देखते हैं कि कूपर ने ये स्टोरी न्यूज़पेपर्स में बताई थी, फोटोज और प्रूफ के साथ। उस न्यूज़पेपर पर कूपर के फोटो के साथ हेडलाइन थी जिसमें लिखा था कि werewolves ने मेरे स्क्वाड को खा लिया, और मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो अब बात करते हैं मूवी से रिलेटेड कुछ थ्योरीज के बारे में। ये सारा सीन शुरू होता है उआत फैमिली से, जो कि केल्टिक werewolves थे और ये Scottish Highlands में अपने आइसोलेटेड फार्म हाउस के अंदर रहते थे और हर महीने फुल मून आने पर ये लोग यहाँ आने वाले हाइकर्स और टूरिस्ट का शिकार करते थे। मेरे ख्याल से अगर ये फैमिली नहीं भी चाहती होगी किसी का शिकार करना तो भी ये लोग कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि werewolf का नेचर ही वैसा होता है। क्योंकि मूवी में एक सीन है जिसमें मेगन कूपर को कहती है कि इस फैमिली के लोग अच्छे हैं, बस वो मजबूर है। अब हालत से मजबूर werewolves को छोड़कर बात करते हैं मेगन की। एज अ जूलॉजिस्ट मेगन को नेचर से बहुत प्यार था और वो खुद स्कॉटलैंड में रहती थी और उसने कहानियां सुनी थी कि Scottish Highlands में werewolves रहते हैं, तो सबूत ढूंढने के लिए वो अपने घर से यहाँ आती है, पर उसे सबूत के साथ कुछ ज्यादा ही मिल जाता है। उआत फैमिली से उसकी जान पहचान होती है और वो बहुत अच्छी दोस्त बन जाती है उनकी। वो लोग मेगन को मार भी सकते थे, पर मारने की जगह वो लोग उसे इन्फेक्ट कर देते हैं और फोर्सफुली अपनी फैमिली में अडॉप्ट करते हैं और वो भी उआत फैमिली की मेंबर बन जाती है। इसके बाद साल 2000 या अर्ली 2001 में कैप्टन रिचर्ड रायन और उसकी ब्रिटिश आर्मी स्पेशल फोर्सेस की टीम मेगन को अप्रोच करती है, क्योंकि स्पेशल वेपन्स डिवीजन ने werewolf के बारे में स्टोरी सुनी थी और वो लोग कैप्टन रिचर्ड रायन को werewolf को पकड़ने का काम सौंपते हैं और जिसमें रायन को उस एरिया के बारे में मेगन के गाइडेंस की जरूरत थी। पर रायन को ये नहीं पता था कि मेगन की वफादारी किसके साथ है। अब ये क्लियरली नहीं बताया गया कि इसके बाद क्या हुआ, पर रायन को बगैर werewolf के घर जाना पड़ता है और मेरे ख्याल से मेगन उन werewolf में से हो सकती है जिन्होंने रायन की टीम पर हमला किया था जब वो दूसरी बार werewolf पकड़ने आए थे। और जिस रात रायन के कैंप पर हमला हुआ, मेगन ने अपना ट्रांसफॉर्मेशन रोक लिया। उसे पहाड़ों से गोलियों की आवाज सुनाई दी और वो कार लेकर रोड साइड पर गई, जहां पर उसे कूपर की टीम मिली। उन्हें देखकर मेगन में उम्मीद जागी कि वो यहाँ से निकल सकती है, तो इसलिए उसने कूपर की टीम की मदद की। पर जब बाद में कूपर की टीम के तीन साथी मारे गए और उनकी गोलियां खत्म होने पर आ गई तो मेगन समझ गई कि यहाँ से निकलने का कोई रास्ता नहीं। और उस वक्त फुल मून भी आ चुका था, तो इसलिए उसने अपना असली रूप दिखा दिया और उन्हें धोखा दे दिया। और उसके बाद की स्टोरी तो आपको पता है। अब बात करते हैं मूवी के सीक्वल की। आपको मैंने एक सीन याद रखने के लिए कहा था जब मेगन के हाथ में कांच घुस जाता है। यही सीन सेटअप होने वाला था सेकंड पार्ट के लिए, जिसके कारण werewolf डीएनए का खुलासा होता। मूवी के प्रोड्यूसर डेविड एलन ने जनवरी 2004 में कहा था कि 35 दिन में वो लोग सीक्वल शूट करेंगे, जिसका नाम होगा dog soldiers फ्रेश मीट। पर अननोन रीजन से शूटिंग शुरू ही नहीं हुई। फिर वापस से 2005 और 6 में न्यूज आई थी कि ये शूटिंग वापस शुरू हो रही है, पर उसके बाद फिर से कैंसिल हो गई। फिर सीधा 2014 में किस्मत कंपनी ने dog soldiers फ्रेश मीट का पोस्टर रिलीज किया था, जिसमें लिखा था कि ये मूवी 20 दिसंबर 2014 को रिलीज होगी। 20 दिसंबर की तारीख निकल गई पर मूवी रिलीज नहीं हुई और ना ही मूवी के बारे में कोई अपडेट आई। और अगर आगे जाकर इस मूवी के सीक्वल के बारे में कोई भी अपडेट आती है तो आपको सबसे पहले मेरे चैनल पर ही देखने के लिए मिलेगी। इस मूवी को देखने से पहले मुझे लगता था कि underworld से बेस्ट werewolf मूवी हो ही नहीं सकती, पर इस मूवी को देखने के बाद मेरा पूरा नजरिया चेंज हो गया और अब ये मूवी मेरी number one favourite werewolf movie है, क्योंकि इस मूवी की स्टोरी इतनी यूनिक है और एक्टर्स ने जो काम किया है एक नंबर। और मेरी तरफ से इस मूवी को फाइव आउट ऑफ फाइव स्टार्स है। मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप ये मूवी जरूर देखें। तो इसी के साथ ये था मेरा dog soldiers मूवी का explanation with theories plus detail. मुझे गारंटी कि आपको मूवी जरूर पसंद आई होगी। तो हमेशा की तरह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो। आपको एक्सप्लेनेशन कैसा लगा ये मुझे कमेंट में बताओ। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और साथ ही में बेल नोटिफिकेशन आइकन भी दबा दो ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो आए तो आपको सबसे पहले पता चले। गाइज मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना मत भूलो अगर आपको जानना है कि मेरी आने वाली वीडियो किस मूवी पर होने वाली है, क्योंकि मैं मेरे आने वाली वीडियोस की अपडेट वहां पर डालता रहता हूं। और मैं मेरे कल्ट मेंबर्स को फिर से thank you कहता हूं क्योंकि आपने सच में मुझे बहुत प्यार और सपोर्ट दिया है। जैसे हम सब ने टू के के टारगेट को इतना जल्दी पार किया है, वैसे ही मैं चाहता हूं हम सब हमारे नेक्स्ट टारगेट को भी उतना ही जल्दी अचीव करें, जो कि होने वाला है टेन के। और मुझे मेरे कल्ट पे पूरा भरोसा है कि आप लोग ये जल्दी ही पूरा करोगे। तो इसीलिए चैनल और वीडियोस को जितने ज्यादा सोशल प्लेटफॉर्म्स पे आप शेयर कर सकते हो उतना ज्यादा करो। और चैनल को सब्सक्राइब करके कल्ट को ज्वाइन करना मत भूलो, क्योंकि आपका सब्सक्रिप्शन ही मेरा सपोर्ट है। तो इसी के साथ मिलता हूं मैं आपसे अगली वीडियो में, और तब तक के लिए स्टे विद द cult.